मुवी का स्टार्ट एक छोटी बच्ची एलिस से होता है जिसे बहुत ही विर्ड और स्केरी ड्रीम्स आते हैं लेकिन उसके फादर उसे हमेशा काम डाउन होने में हैल्प करते हैं सेटीं 1771 में लंडन में शिफ्ट होती है जहां एलिस 19 यहности की हो चुकी होती है मगर वो अपने फादर को भी खोचुकी होती है एलिस अपनी मदर के साथ लॉर्ड एसकॉर्ड के EstadosShe Tolkien के लिए चाहती है वहाँ उससे पता चलता है कि Lord Escort का सन हेमिश उसे सब के सामने शादी के लिए प्रोपोस करने वाला है मगर Alice को वो बिल्कुल भी पसन नहीं होता है तबी अच्छानक एलिस को हेमिश की मदर से बात करते हुए अपनी ड्रीम्स में आने वाला रैविट रियल में नजर आता है पहले तो एलिस को यकीन नहीं आता है क्यूंकि अच्छानक वो रैविट गायब हो जाता है लेकिन जब हेमिश उसे सब के सामें प्रोपोस करता है तो एलिस उसके प्रोपोजर को मना करते हुए रैविट को फॉलो करती है जिसके बाद एक ट्री के पास रैविट होल के अंदर गिर जाता है बहुत नीचे जाने के बाद एलिस एक रूम में जा पहुँचती है उस की से ओपन हो जाता है पर एक मसला खतम होता है तो दूसरा आ जाता है एलिस उस डोर के छोटे होने की वज़ा से उससे गुजर नहीं पाती है रूम को एक्सप्लोर करते हुए एलिस को वहाँ एक बॉटल मिलती है जिस पे ट्रिंक मी यानि मुझे पीओ लिखा होता है उसे पी के एलिस की हाइट कम हो जाती है मगर की टेबल पे रह जाती है और उस तक पहुंचना मुश्किल हो रहा होता है तभी उसे टेबल के नीचे के के का पीस मिलता है जिस पे इट मी यानि मुझे खाओ लिखा होता है उसे खा के एलिस पड़ी हो जाती है की पकड़ती है और बॉटल से लिक्विट पी के फाइनली उस डूर को पास कर लेती है जिसके बाद वो वांडरलेंड नामी माजिकल प्लेस के फॉरस्ट में जा पहुंचती है जहां वो एक वाइट रैपेड डोर माउस डोडो टॉकिंग फ्लार्स और आइडेंटिकल ट्विंस ट्वीडल डी और ट्वीडल डंस से मिलती है ऐसा शो हो रहा होता है कि वो सब आलिस को पहले से ही जानते हैं वो सब ये बहस करते हैं कि वो राइट आलिस ह है या रॉंग एलिस है उससे एपसुलम ब्लू कैटरपिलर के पास लेकर जाती है जो अपना औरैकलम खोल के उनके सामने रख देता है औरैकलम एक कैलेंडर की तरह का स्क्रोल है जिसमें वोंडरलेंड की हिस्ट्री और फ्यूचर शो होता है औरैकलम के एकॉर्डिंग आल अचानक उन लोगों पे रैवनस बीस्ट, बैंडर स्नाच और रेड नाइट्स की आर्मी अटैक कर देती है उस आर्मी को नेव ओफ हार्ट्स लीड कर रहा होता है जो रेड क्विंग का जेनरल और लवर होता है सब डर के भागना शुरू हो जाते हैं डोडो को क्विंग की आर्मी हॉस्टिज बना लेती है बैंडर स्नाच और इसको अटैक करने ही वाला होता है कि डॉर्माउस उसकी आँख पे अटैक करके निकाल देता है जिसका फाइदा उठा के ऐलिस ट्विंग के साथ वुड्स में निकल जाती है यहां नेव को एपसलम का औरेकलम मिल जाता जो रेट कुइन बहुत ही क्रूल और वीर्ड होती है जो हूमन्स आनिमल्स किसी पर भी तरस नहीं खाती है नेव और एकलन लेके रेट कुइन के पास पहुँच जाता है जो फॉरन अलिस को डूड के उससे मारने के ओडर्रस देती है नेव ब्लड हां को अलिस के सेंट को करते उसे डूढने को कहता है ये करने के लिए वो उसे लालज देता है कि वो उसकी वाइफ और बच्चों को फ्री करवा देगा एलस टलजी वुड्स में एंटर करती है जहां वो चशायर कैट से मिलती है जो इन्विजिबल होने की एबिलिटी रखती है कैट एलस को मैट और डॉल्माउस की टी पार्टी में ले जाती है नेव भी ब्लड हाउंड की मदद से वहां पहुंच जाता है है एलस को छोटा करके टी पॉट में चुपा देता है और ब्लड हाउंड को अपनी मदद के लिए कंवेंस कर लेता है नेव के वहां से जाने के बाद हैटर एलस उसको छोड़ा ड्रेस बना के देता है और अपने साथ विलिज में ले जाता है। हैटर उसे बताता है कि उसने ये रबेलियन तब जोइन किया था जब रेड क्वीन ने उसका सारा विलिज जला दिया था और सब लोगों को मार दिया था। हैटर मजीद बताता है कि रेड को भी कैप्चर करके अपने पास चुपाया हुआ है एलस कहती है कि वह कोई स्लेर नहीं है जिस पर हैटर कहता है कि उसे ऐसा नहीं बोलना चाहिए वह उन लोगों की आखरी उमीद है ने उन लोगों को फॉलो करता वहां भी आ जाता है जिस पर हैटर एलस को अपनी हैट पे बिठा के रिवर के दूसरी साइट पर भेज देता है और खुद सोल्जर्स के हाथ लग जाता है एलस रात उसी हैट के नीचे गुजारती है सुबह बलड हाओं महां आता है जिससे एलस कमेंस कर लेती है कि वह उसे रेड क्वीन के कैसल ले जाए ताके वह हैटर को उनसे ब पहुंचती है और उससे कैसल के अंदर चली जाती है रेड क्वीन के कैसल पहुंच के एलस को वहां हेर मिलता है जो उसे केक देता है एलस वह खाके बहुत बड़ी हो जाती है और क्वीन के नोटिस में आ जाती है रेड क्वीन जो एलस की रियल आइडेंटिटी नहीं जान करती है ऐलिस उसे अपने आपको उम बताते हुए कहती है कि उसे बताया गया था कि इस कैसल में बड़े लोगों को वेल्कमज किया जाता है इसलिए वो यहां आ गई है रेड कुई उसे अपना इस बना लेती है रेड कुई ट्विंद को वहां बुला के उन दोनों को एंटर् पðरयнес को बोलती है और दो क्वीन इसे हैटर को बुलाने दो कहती है हैंडर के आने पर रेड़ कुछ उससे मैनूप्रेट कर लेता है कि वह वसके लिए बहुत भूम हैट्स मना सकता है ON से मारने के बज़ाएं यहां व्याटों के पास strategies लेब 가지고 जिस पर white queen बहुत hopeful हो जाती है और bloodhound को कहती है कि Alice जो कर रही है उसे करने दो उन्हें अपने slayer पे यकीन रखने की ज़रत है Scenes red queen पे shift होती है जो Alice के wonderland में आने की वज़ा से बहुत परिशान होती है वो नेव से कहती है कि उन्हें Alice को माना होगा वरना वो अपना crown खो देगी यहां हम पर reveal होता है कि pond में जिन लोगों की dead bodies है वो और कोई नहीं बलके इन queens के parents है Red queen और white queen sisters हैं लेकिन सबने हमेशा छोटी होने के बाद भी white queen को ही prefer किया है जिस वज़ा से red queen इतनी cruel और dangerous हो गई है कि red queen कुछ भी हो जाए throne को नहीं खोना चाती है क्योंकि उसे लगता है कि उस पे बस उसका ही हक है इसी दोरान में hair वहां से auraculum उठा के ले जाता है hatter से मिलने पर वो Alice को बताता है कि hair auraculum लेके उसका wait कर रहा है उसे वो लेकर सीधा white queen के पास जाना है Alice twins की मदद से hair तक पहुँचती है जो उसे बताता है कि वो जानता है कि warple sword कहा है hair Alice को उस हट तक ले जाता है जहां warple sword है मगर वहां पहुँचते पर वो देखते हैं कि sword की protection bander snatch कर रहा है ये देखकर Alice पहले तो डर जाती है मगर फिर उसे एक idea आता है Alice फॉरन भागते हुए डोर माउस के पास जाती है उससे वो bander snatch की eye लेके वापिस hurt के पास जा रही होती है कि उसे नेव रोक लेता है जो Alice को harass करने की कोशिश करता है मगर Alice उसे push करती वहां से निकल जाती है नेव को ये करते है queen की एक servant देख लेती है Alice आई लिए bander snatch के पास पहुँचती है उसे उसकी eye दे के Alice उसके साथ डोस्ती कर लेती है जिसके बाद sword लेने जाती है तो देखती है कि वो एक chest में locked है जिसकी key bander snatch के गले में है bander snatch उस पे attack करने आता है तो Alice उसे अपना wound दिखाती है जो bander snatch ने उसे पहले दिया था bander snatch पुरा feel करते हुए Alice को प्यार करता है और की भी लेने देता है Alice sword लेके hatter के पास पहुँचती है यहाँ queen को नेव की हरकत का पता चल जाता है जिस पर वो नेव को confront करती है नेव सारा इल्जाम Alice पे डाल देता है यह सुनके queen Alice को मारने की orders देती है नेव जब soldiers लेके Alice के पास पहुँचता है तो उसे पता चल जाता है कि वो ही असली Alice है जो white queen की slayer बनके red queen को हराएगी नेव Alice पे attack करने ही लगता है तो hatter और door mouse उसे cover करते हुए वहाँ से जाने को कहते हैं मगर नेव सब को alert कर देता है soldiers Alice को चारों तरफ से घे लेते हैं बचने का कोई रास्ता बाकी नहीं होता है तभी entry होती है bander snatch की जो सब को मार कर गिरा देता है और Alice को castle तक ले जाता है आगे उन्हें bloodhound मिलता है जो उन्हें white queen के castle तक ले जाता है वहाँ पहुँचके Alice white queen को उसकी sword देती है white queen Alice को drink दे के वापिस उसकी size में लाती है जिसके बाद Alice epsilon से मिलती है जो Alice को कहता है कि वही right Alice है जो frap just day पे slayer बनके wonderland को उसकी right queen दे देगी scenes hatter पे shift होते हैं जिसकी मदद के लिए cat वहाँ पहुच जाती है next day जब red queen hatter का सर कटवाने वाली होती है तभी अचानक hatter गायब हो जाता है और उन लोगों पे reveal होता है कि वह hatter नहीं बलके cat थी red queen गुसा होकर जब जब bird को release कर देती है hatter, twins, door mouse, cat और bloodhound की family उन सब से बचते हुए red queen के cat से अज़ाद होके white queen के castle पहुच जाती है hatter, Alice को यकीन दिलाने की कोशिश करता है कि ये उसका dream नहीं है बलके reality है लेकिन Alice अभी भी denial में होती है, fredges day में सिर्फ एक दिन बाकी होता है सब लोग चाहते हैं कि Alice उनकी slayer बन के red queen के jabber walkie को fight करे white queen Alice को कहती है कि वो सोच समझ के ये फैसला करे क्योंकि इसमें उसकी जान भी जा सकती है और एक बार responsibility लेने के बाद वो पीछे हट नहीं सकती है Alice डर जाती है और वहां से भाग जाती है Alice जाके Absalom से मिलती है जो अपना caterpillar का time पूरा होने पर transform होने वाला होता है Absalom Alice को याद करवाता है कि जो वो पचपन से देख रही थी वो उसका dream नहीं था बलके reality थी Alice पचपन नेरी wonderland आ चुकी है इसलिए सब उसे चानते हैं और उसका wait कर रहे थे जब Alice यहां से अपने world में गई तो वो सब एक memory बन गई थी जो एक dream की तरह refresh होती रही थी दोनों आर्मी इस फ्रैब जस्टे पे fight के लिए तयार होके निकल रही होती है white queen और उसकी आर्मी को लगता है कि उन्हें अपने slayer के बगएर ही वहाँ जाना होगा तब ही Alice पैंडल स्नेच पे बैठी सूट ओफ आर्मर में वोर्पल स्वाट के साथ fight के लिए वहाँ पहुंच जाती है दोनों आर्मी इस चेस पोर्ट के तरह की battle field पे पहुंचते हैं जहां white queen red queen को समझाने की कोशिश करती है कि fight नहीं करनी चाहिए है लेकिन red queen कुछ भी सुने बगए अपने jabber walkie को fight के लिए field पे ले आती है हैटर Alice को impossible पे believe करते हुए fight करने को कहता है Alice अपने father की advice को follow करते हुए हर impossible चीजों की list को याद करते हुए fight स्टार्ट कर देती है Alice jabber walkie की tongue cut कर देती है जिस पर वो घुस्ते में आ जाता है लेकर hatter उसे distract कर देता है और Alice tower पे चरना शुरू हो जाती है red queen hatter के involvement पे अपने soldier को attack के लिए बेश देती है जिस पर सबके बीच fight शुरू हो जाती है Alice jabber walkie से बचती उसे distract करती tower की top पे चली जाती है जब jabber walkie उस पे attack करने पहुँचता है तो Alice स्वार्ड से गला कार्ड के body से अलग कर देती है जब jabber walkie का गला field पे आ कर गिरता है तो war वहीं रुप जाती है सब red queen के orders मानने से मना कर देते हैं और white queen की तरफ हो जाते है white queen red queen को मारने के बज़ाए उससे हमेशा के लिए अकेले रहने की सजा सुनाती है kingdom का कोई भी इंसान उससे कभी भी बात नहीं करेगा red queen की इस punishment में नेव को उसके साथ handcuff करके partner बना दिया जाता है जिसके बाद white queen Alice को जैबरवाकी का blood देती है जिसे पी के वो अपने world में वापिस आ जाती है यहाँ Alice हेमिश को शादी से मना करके उसके फादर के साथ business डिसकस करने चले जाती है Alice lord escort को अपने होंकों के साथ trading idea से impress कर देती है last scenes में वो एक trading ship के साथ जा रही होती है जब एक beautiful blue butterfly उसके shoulder पे आकर बैठ जाती है Alice को realize होता है कि वो absolute है जो अपनी transformation complete कर चुका है Alice उसे smile देती है और वही movie end हो जाती है तो दोस्तों इस movie से हमें lesson मिलता है कि हमेशा world को save करने के लिए एक hero की ज़रूरत नहीं होती है अगर एक लड़की अपने उपर यकीन रखे और उसकी strong will power हो तो बगएर किसी hero की मदद के खोद अपने और अपनी family के लिए एक hero बन सकती है